स्टूडेंट अब हम आगे का चप्टर पढ़ लेते हैं जो हमारा दादी मा चप्टर चल रहा था और लास्ट वीडियो में आपने है देखा कि दादी मा का रामी की चाची से कुछ पैसे लें दिन के समन्द में कुछ बात हुई थी जो अब एकदम क्लियर हो चुकी थे यान अभी तक लेका का अपनी दादी मा की विशाय में सोचे जा रहे हैं जब से उनको पत्र मिला है अपनी दादी मा के नाम से अपने भहिया क्या कि उनकी दादी मा नहीं रही तो आपनी दादी मा की प्राने यादें ताजा कर रहे हैं प्रिस्तितियों का वात्य चक्र जीवन वे सूखा पता कहीं टिक नहीं पाता है एक जगह रहने पाता है यानि उसको एकदम जादा उसकी स्थी एक जगह वाली नहीं होती काफी दुख जिलने पढ़ते हैं उससे इस तरह दादी मा की भी हालत ऐसी थी यह दादी मा खूब जानती थी दादा की मृत्तियों के बाद स उन्हें आगे बेजेगा उसके पास बाद में वह जाएंगे यानि वह उन्हें बाद गलत लग रही थी यानि वह उनसे जूड़ बोया था जबकि उनके दादा पहले जा चुके थे दादा की मृत्तियों के बाद कुकरमुत्ते की तरह बढ़ने वाले मुह में राम भगल म हुए हमिदे करना और पीछे से चुरा गोंपने वाले या पीछे से बॺाय करने वाले दोस्त कि शूटे थेको और वी झिला ईया दामडू कर दिया था न दादा के शराद में दादी मा के मना करने पर भी पिताजी ने जो अतुल समपत्तिю व्यÁr की तो थी ही नहीं अब लेकक की दादा के शिरादी में जो पैसे खर्चे लगे थे उन्होंने पर जो दादी ने मना किया फिर भी जो लेकक के पिताजी थे उन्होंने काफी पैसा उस पर खर्च कर दिया था क्योंकि वह घर का नहीं था तो लोगों से पैसे लेकि उन्होंने वह काम किया था श्राद किया था दादा का दादी मा कसर उदास रहा करती मा के दिन थे कडाके का जाड़ा पड़ रहा था पच्छुआ का सननाटा और पाले की शीतल हड्डियों में गुसी पड़ती शाम को मैंने देखा दादी मा घीली दोती पहने कोने वाले घर में एक संदूक पर दिया जलाई हाज जोड़कर बैठी है उनके स्नेह कातर आँखों में मैंने आंसु कभी नहीं देखे थे मैं बहु देर तक मन नमारे उनके पास बैठा रहा उन्होंने आँखे को ली दादी हवाएं और पाले की ठंडी हवा की जो ठीटलता होती है वो हड्डियों में गुस रही थी शाम को मैंने देखा दादी मा एक दिन अचानक से लेकर ने देखा कि दादी मा ने गीली धोती पहन रखी गीले कपड़े हैं उनके और एक कोने में एक संदूक पर नुने दिया ज कभी आंसू नहीं देखे थे लेकिन आज वो रो रही थी मैं बहुत दिर तक मन मारे उनके पास बैठा रहा वो कई लेखक उनको देखता रहा और चुपचा बैठा रहा लेकिन जब कई दिर बाद जब दादीन आखे खोली तो लेखक ने धी